मैं यहाँ पर एक अनस्टिच Dress के ऊपर कर रही हूँ। एक्चुअली मैं खुद ही कटिंग स्टिचिंग करती हूँ तो मेरे लिए बहुत आसान होती है। आप रेडी Dress के ऊपर भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ये आप फ्रेम का, इस तरीके की फ्रेम का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा पतले टाइप का कपड़ा यूज़ करते हैं तो, नहीं तो आप कार्डबोर्ड का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं बैक साइड पे। और सबसे पहले इस तरीके से पेंसिल से आप आउटलाइन कर सकते हैं, एकदम लाइट करके करें। सारे फ्लावर्स आप पहले आउटलाइन कर सकते हैं या फिर आप ब्रश से भी डायरेक्ट कर सकते हैं। बट थोड़ी सी आउटलाइन करने से क्या होती है, इजी हो जाती है। और कहाँ कहाँ फ्लावर है वो पहले से आ, समझ आ जाती है तो अच्छा होता है। और एक दो एक्स्ट्रा भी बना सकते हैं वो बाद में। मैं एक्चुअली ये करती हूँ, थोड़ी थोड़ी अगर जो मुझे लगता है कि इधर थोड़ी स्पेस है, ज़्यादा लग रहा है, कम लग रहा है, तो मैं वहाँ बाद में कर देती हूँ। तो ये देखिए हमारी आउटलाइन तो हो गई है। अब मैं यहाँ राउंड ब्रश, आप दो नंबर की राउंड ब्रश से कर, कर सकते हैं। फ्लावर की जो ये जो पत्ती है ना, आउटलाइन पहले वो कर लीजिए, उसके बाद हम शेड करेंगे। और कलर भी आप मनपसंद के कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। मेरी Dress की ये जो कलर है थोड़ी डार्क है, इसलिए मैं लाइट कलर यूज़ कर रही हूँ। बट अब लाइट कलर के ऊपर करते हैं तो थोड़ी डार्क कलर यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो देखिए अब ये फ्लैट ब्रश से आप थोड़ी सी कलर लेके इस तरीके से स्प्रेड कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा आसान है, एकदम सिंपल सा ट्रिक्स है। ब्रश में थोड़ी सी कलर ले लीजिए, बहुत ज़्यादा कलर लेंगे ना तो ये स्प्रेड अच्छे से नहीं होगा। बस थोड़ी सी कलर लीजिए और इस तरीके से स्प्रेड कर दीजिए। और ये स्प्रेड के लिए आप चार नंबर फ्लैट ब्रश का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप छः नंबर का भी यूज़ कर सकते हैं। मेरी ये फ्लैट ब्रश ये थोड़ी सी ख़राब हो चुकी है, इसको मैं हमेशा जब स्प्रेड करने की टाइम होती है तब भी यूज़ करती हूँ। तो ये जो ख़राब हो गई है ये ब्रश की हेयर, ये मुझे ये जब स्प्रेड करने की टाइम आती है ना तो इससे अच्छी होती है काफ़ी। तो यहाँ देखिए मैंने स्पेस थोड़ी सी छोड़ के कर रही हूँ क्योंकि यहाँ पर मेरी स्टिचिंग बाकी है तो बाद में वो स्टिचिंग में चला जाएगा, इसलिए। अब यहाँ ना मैं यहाँ वाइट कलर से आउटलाइन करके ही वाइट कलर से ही स्प्रेड कर रही हूँ, बट अब डिफरेंट भी कर सकते हैं। मैं बहुत सारे वीडियो में ऐसी आ, ऐसे भी किया है कि डिफरेंट टाइप कलर की आउटलाइन और शेड करने की टाइम दूसरी कलर से कर रही हूँ, वो भी बहुत खूबसूरत होती है, जैसे कि आपके पसंद आए। और आप नई नई प्रैक्टिस करते हैं ना, मतलब पेंटिंग करना चाहते तो एक दो बार पुरानी Dress के ऊपर कर सकते हैं, उसके बाद आप इस तरीके से कोई अच्छे अच्छे वाली Dress के ऊपर ट्राई करें।
और ये कलर आपको मार्केट में बहुत ही इजीली मिल जाएगी, कोई भी लोकल स्टेशनरी शॉप पे आपको मिल जाएगी। और या फिर आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं, अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पे भी आपको बहुत आसानी से मिल जाएगी। और ब्रश भी, बट हमेशा कोई थोड़ी सी अच्छी टाइप की, अच्छी क्वालिटी की ब्रश यूज़ करें। क्या है ना, ब्रश अगर एकदम बेकार सी टाइप की होगी, जैसे कि लोकल मार्केट में, पता नहीं यहाँ पर आ, लोकल मार्केट में मुझे अच्छी वाली ब्रश कभी नहीं मिलती है। जैसे बंगाल में कितने अच्छे अच्छे ब्रश मिल जाती है लोकल मार्केट में, बट ये गुजरात में शायद मेरी ये जहाँ पर रहती हूँ यहाँ पर नहीं है, कभी भी मुझे अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं हमेशा ऑनलाइन ही लेती हूँ। कैमलिन की ब्रशेस बहुत अच्छी होती हैं, मुझे अभी तो वो बहुत बहुत पसंद है। थोड़ी सी, इतना ज़्यादा महंगी नहीं है, बट थोड़ी सी है, बट वो बहुत अच्छा है। आप काम जब करेंगे ना तो आप एकदम बहुत अच्छा लगेगा आपको। तो यहाँ पर पहले तो ये वाइट कलर की हमारी फ्लावर हो गई है। आप एकदम ब्रांचेस बनाएंगे सेम कलर से और सेम ब्रश से, दो नंबर की राउंड ब्रश, या फिर अगर आप ब्रांचेस को और थोड़ी सी पतली पतली दिखाना चाहते हैं तो आप दो नंबर का भी यूज़ कर, सॉरी ज़ीरो नंबर का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं ये लाइट कलर के ऊपर करती तो मैं ज़रूर ब्राउन कलर या ब्लैक कलर से मैं ये ब्रांचेस बनाती, ब्राउन कलर से बनाती और उसके साइड पे मैं थोड़ी सी ब्लैक कलर को जॉइन कर देती, थोड़ी सी एकदम टच कर देती थी, देती थी नहीं, मेरी हिंदी थोड़ी एक्चुअली ख़राब है <laughs> उसमें मैं थोड़ी सी ब्लैक कलर यूज़ करती ज़रूर साइड पे, बट यहाँ पर ऑलरेडी डार्क कलर है, इसके ऊपर मैं ब्लैक दूंगी तो वो उतना समझ में नहीं आएगा, इसलिए। बट आप लाइट कलर के ऊपर करते हैं ना, वाइट येलो कलर के ऊपर, वाइट कलर के ऊपर, तो ज़रूर ट्राई करना ग्रे कलर के ऊपर, वो बहुत ही अच्छा लगेगा। और ये जो ब्रांचेज़ है ना, आप एक दो एक्स्ट्रा कर सकते हैं, जहाँ जहाँ आपको थोड़ी सी लग रहा है कि यहाँ बहुत ज़्यादा स्पेस है तो वहाँ कर सकते हैं। तो डिज़ाइन आपने देखा कितना ज़्यादा आसान है, आप कोई भी Dress के ऊपर इसको ट्राई कर सकते हैं और टॉप के ऊपर भी ट्राई कर सकते हैं, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। और यहाँ पर अभी मैं लेमन येलो कलर यूज़ कर रही हूँ इस तरीके से। देख के लग रहा है हमने कितना ज़्यादा मेहनत किया है, बट एक्चुअली तो हमें ही पता है कि <laughs> बहुत आसान सा डिज़ाइन है। और इसके ऊपर येलो कलर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, क्योंकि डार्क के ऊपर येलो बहुत ही अच्छा लगता है। गोल्डन येलो से ज़्यादा ये लेमन येलो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है, मुझे पर्सनली ये बहुत बहुत पसंद है।
और कलर भी अपने मनपसंद के कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं आप। और पेंटिंग के बाद आप 24 फोर आवर्स के लिए Dress को ऐसे रख दीजिए, कुछ मत कीजिए। अब इसके सेंटर पे मैं यहाँ ब्राउन कलर यूज़ कर रही हूँ, बट लेमन येलो कलर बहुत अच्छे से ड्राई नहीं हुई है, अभी थोड़ी थोड़ी गीला गीला है, थोड़ी थोड़ी नहीं पूरा ही उसके अंदर मैं कर रही हूँ क्योंकि अच्छे से भी स्प्रेड हो जाए। तो 24 फोर आवर्स के लिए ऐसे रख दीजिए। उसके बाद बैक साइड पे एक बार प्रेस कर लेना, बैक साइड पे ही करना है, पेंटिंग के ऊपर कभी भी आपको प्रेस नहीं करना है। और उसके बाद 72 आवर्स के बाद आप हाथ से कभी भी Dress को वॉश कर सकते हैं, मशीन के अंदर बिल्कुल ना दीजिए। और एकदम एंड पे फ्लावर के अंदर छोटी छोटी ब्लैक डॉट्स। और वीडियो के एंड पे मैं ज़रूर दिखाऊंगी ये Dress पहन के मैं कैसी लग रही हूँ। और বাঙালি হলে অবশ্যই বাংলায় কমেন্ট করো, কি জানতে চাও বলতে পারো। ব্লগের চ্যানেল দেখতে হলে লিঙ্ক ডেসক্রিপশনে আছে, আরেকটা চ্যানেলে পুরো বাংলায় চ্যানেলটা দেখতে পারো, ভালো লাগবে। और ये वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो लाइक ज़रूर कर देना, मुझे भी अच्छा लगेगा। तो ये देखिए हमारी पूरी हो गई है। अब मैं स्टिचिंग करने के बाद आपको दिखा रही हूँ, दिखाती हूँ आई मीन <laughs> बहुत खूबसूरत है, ज़रूर ट्राई करना। तो ये देखिए ये हमारी पूरी कंप्लीट हो गई है। अब इसके नीचे जो है ना, यहाँ पर भी मैं करना चाहती थी बट मुझे उतना टाइम ही नहीं मिला, इसलिए ये देखिए after complete. Thank you so much for watching, have a very very good day, take care, see you soon, bye bye.